आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपना Instagram का अकाउंट प्राइवेट कैसे कर सकते हैं, यानी कि अपनी Instagram की आईडी को प्राइवेट कैसे कर सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। Instagram account private करने के लिए आप अपने फ़ोन में Instagram एप्लीकेशन को सबसे पहले ओपन करिए और यहाँ पर आप देख सकते हैं ओपन करने के बाद नीचे आपको अपनी प्रोफाइल फ़ोटो यानी कि अपनी Instagram की डीपी का आइकन मिलेगा, तो यहाँ पर इस पर क्लिक करिए। क्लिक करते ही आपकी Instagram की प्रोफाइल ओपन हो जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर राइट साइड कॉर्नर में तीन लाइन यानी कि थ्री लाइन का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद ऑप्शन आएगा सेटिंग्स का ऑप्शन, तो सेटिंग्स पे क्लिक करिए। सेटिंग्स पे जैसे ही क्लिक करेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा follow and invite friends, notifications, business और एक ऑप्शन आएगा प्राइवेसी। तो प्राइवेसी के ऑप्शन पे क्लिक करिए। अब उसके बाद एक ऑप्शन आपको मिलेगा अकाउंट प्राइवेसी, प्राइवेट अकाउंट। यहाँ पर आपका ये डिसेबल होगा बाय डिफ़ॉल्ट, तो यहाँ से इसे चालू करिए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जब आप इसे ऑन करेंगे अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आएगी तो इसे ओके करने के बाद बैक आ जाइए और अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा Instagram की सेटिंग्स में, अकाउंट पे क्लिक करिए और नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा स्विच अकाउंट टाइप, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा एक स्विच टू पर्सनल अकाउंट का ऑप्शन, तो स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे क्लिक करिए। उसके बाद स्विच टू पर्सनल अकाउंट पे फिर से क्लिक करिए। अब उसके बाद आप देख सकते हैं स्विच्ड टू पर्सनल अकाउंट। अब आप प्राइवेसी में क्लिक करिए, यहाँ से इसे चालू करिए और आप देख सकते हैं स्विच टू प्राइवेट, नीचे इस पे क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके Instagram का अकाउंट प्राइवेट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टाइप से आप अपने Instagram के अकाउंट को प्राइवेट कर सकते हैं। और अगर आपको प्रॉब्लम आएगी प्राइवेट अकाउंट करने में तो आपको सेटिंग्स में अकाउंट में जाकर अपने अकाउंट को पर्सनल अकाउंट बना देना होगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।